दोस्तों, आज मैं आपको नई बहू और गरीब सास की कहानी सुनाऊँगी। पवित्रा जी की नई बहू ने आज घर में प्रवेश किया था। घर में नई बहू के आने से सब बहुत खुश थे। घर में बधाई देने वालों का और नई बहू की मुँह दिखाई करने वालों का तांता लगा था। इसी बीच पवित्रा जी अपने किसी काम से कमरे में गई। तभी उनकी नज़र पति रमाकांत जी की फ़ोटो पर की ओर गई, जिस जिनकी अभी दो साल पहले मृत्यु हुई थी। पवित्रा जी जिस काम से आई थी उसे भूलकर वह अपने पति की फ़ोटो के सामने खड़ी होकर एक टक उन्हें देख रही थी। उनकी आँखों से आँसू गिरने लगे। तभी उनका बेटा अमित आ गया। अमित बोला, माँ, क्या बात है? आप रो क्यों रही हो? सब ठीक तो है ना? पवित्रा जी, नहीं बेटा, कोई बात नहीं, बस तेरे पापा की याद आ गई। आज वे होते तो बात कुछ और ही होती। अमित हाँ माँ, ये बात तो है, पर आप दुखी मत हो, यह तो सब भगवान के हाथ में है। चलो बाहर आपका सब इंतज़ार कर रहे हैं। पवित्रा जी अपने आँसू पोंछकर बाहर आकर मेहमानों की खातिरदारी में लग जाती है। शादी से भरे घर में सभी नई बहू को घेरे बैठे थे। दो दिन बाद जब सभी मेहमान चले गए तब पवित्रा जी ने बहू बेटे को एक जगह बिठाया और कहा, बेटी, अब यह घर तुम्हें संभालना है, यह लो घर की चाबी। बहू, माँ जी, ये चाबी आप मुझे क्यों दे रही हो? यह आपका घर है, आप संभालिए। अमित, तुमने माँ जी को बताया नहीं कि शादी के बाद हम अपने नए फ्लैट में रहेंगे? पवित्रा, अमित, बहू ये क्या कह रही है? मैंने इतने अरमानों से तुम्हारी शादी की थी, अब तुम दोनों पहले ही मुझे छोड़ कर जाने का प्लान बनाकर बैठे हो। यह कहकर वह रोने लगी। अमित बोला, माँ, ऐसी बात नहीं है, तुम तो जानती हो यह नए ख्यालों की लड़की है, इसलिए हम अलग रहना चाहते हैं, यहाँ यह एडजस्ट नहीं हो पाएगी और हम कभी-कभी आपसे मिलने आया करेंगे। आप चाहो तो कुछ दिन के लिए हमारे साथ रहने आ सकती हो। यह सुनकर पवित्र को बहुत झटका लगा और उसे उनके पति का स्वर्गवास हो चुका था। इकलौता बेटा अमित भी उन्हें छोड़कर जा रहा था। अब वे किसके सहारे रहेंगी, यही सोचकर वह रोते हुए अपने कमरे में चली गई। दो दिन बाद अमित और अंजना अपने नए घर में चले गए। जाते समय अमित ने माँ से कहा, माँ, मैं मिलने आता रहूँगा और पैसे भी भिजवाता रहूँगा, आप चिंता मत करो। पवित्रा, उसकी चिंता मत करो बेटा, तेरे पापा इतना कुछ छोड़ गए हैं कि मैं जीवन भर सुख से रह सकती हूँ। तू जा अपनी गृहस्थी बसा और मेरी चिंता छोड़ दे। अमित और अंजना दोनों चले गए। उनके जाने के बाद पवित्रा जी फूट फूट कर रोई, लेकिन अब कौन था जो उनको चुप कराता, इसलिए वे रोते रोते सो गई। जब उठी तो छत पर जाकर बैठ गई। इसी तरह कुछ दिन बीत गए।
अमित अपने नए घर में से एक बार भी अपनी माँ से बात नहीं की।
दो छः दिन से मैं अपने घर आया था। अपनी पर्सनल कोई फ़िक्र नहीं गए कि वहाँ पर बैठे रहते हैं।
इस व्यवहार से पवित्रा जी टूट सी गई थी।
लोगों को क्वेश्चन ना करें।
एक दिन पवित्रा जी के बचपन की सहेली उनसे मिलने आई।
मेरा ट्रांसफ़र ना हो इधर उधर। मैं आपसे रहने पर तो मेरी देखभाल कौन करेगा अभी भी बैंक में जॉब करता हूँ, दिल्ली इधर बॉम्बे कहीं भी रहता हूँ।
कविता, अरे पवित्रा कैसी हो? अमित की शादी पर तो मैं ना आ सकी, सोचा आज जाकर बहू के मुँह दिखाई कराती हूँ।
आजकल मैं ऐसा करता हूँ ना, सब सबके लिए है, खाने का भी टाइम है, घूमने का भी टाइम है, टीवी पर बैठने का टाइम है।
बहू कहाँ है? पवित्रा जी, कविता वे दोनों घर छोड़ कर चले गए, बहू मेरे साथ नहीं रहना।
लेकिन पढ़ने।
यह सुनकर कविता को बहुत गुस्सा आया और उसने कहा, तू चिंता मत कर, मैं हूं ना तेरे साथ। सुन, इस घर को पेइंग गेस्ट बना देते हैं, पास ही कॉलेज है, उसके बच्चे यहाँ आकर रहेंगे, उससे तुझे इनकम भी हो जाएगी और तेरा मन भी लगा रहेगा। पवित्रा, लेकिन यह सब कैसे होगा, मुझे तो कुछ इसके बारे में पता ही नहीं। कविता, मैं काफ़ी दिनों से यही काम कर रही हूँ, तू चिंता मत कर, सब इंतज़ाम मैं कर दूँगी। कुछ ही दिनों में कविता ने सारा इंतज़ाम कर दिया। कॉलेज के बच्चे पेइंग गेस्ट की तरह वहाँ आकर रहने लगे। पवित्रा जी उनसे बातें करती रहती थी और अपने बच्चों की तरह उनका ख्याल रखती। इस सबसे कब समय निकल जाता पता ही नहीं चलता था। पवित्रा जी इस सबसे इतनी खुश रहने लगी कि अब उन्हें अपने बेटे अमित और बहू अंजना की याद भी नहीं आती थी। बच्चे भी उन्हें बहुत मानते थे और इस तरह उनका अकेलापन भी दूर हो गया और उन्हें किसी पर बोझ भी बनना नहीं पड़ा। दोस्तों, अगर आपको ये कहानी अच्छी लगी है तो like, share, comment and subscribe ज़रूर करना। Thanks for watching.